अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजे, शेयर कीजे, कॉमेंट दीजे और मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजे तो चलिए अब हम खीर बनाना शुरू करते हैं खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लिटर फूल फेट मिल्क, फूल फेट मिल्क से बनी हुई खीर का टेस्ट काफी अच्छा आता है आधा कब चावल, चावल को मैंने साफ पानी में धोके फिर लिया हुआ है चावल मैंने बास्पती इसमाल किया है बास्पती चावल के खीरे वो काफी टेस्टी बनती है या फिर अगर आप चाहे तो दूसरे चावल का भी इसमाल कर सकते है पांच बड़े चम्मा शक्कर, पांच ये बादम, बादम को मैंने लंबा काटके लिया हुआ है, साथ आठ काजू, काजू को मैंने बारे काटके लिया हुआ है, पांच ये पीस्ता, पीस्ता को मैंने बारे काटके लिया हुआ है, और एक छुटा चम्मा इलाची पावडर य मैंने गेस का फ्लेम बिल्कुर स्लो किया था और फिर चार से पांच मिनट तक इसे थोड़ा सा घड़ा किया है अब हम इसमें बिगोई हुए चावल डालेंगे जिसे हमने धोके लिया हुआ है इसे अच्छी तरह से हिला दे ताकि चावल ने वो दूद के साथ अच्छी तरह मिक्स हो जाए दूद थोड़ा घड़ा हो जाए उसके बाद हम चावल डालेंगे ताकि चावल हो ज्यादा पके ना अब गेस का फ्लेम हम हाई करेंगे और दूद में उबाल आने तक हम इसे अच्छी तरह से हिलाते हुए पकाएंगे चमच को हम तली के नीचे ले जाके इ करेंगे ताकि खीर हो नीचे चिपके ना इसे हम थोड़े थोड़े देर में हिलाते रहेंगे दूद में उबाल आ गया है तो गेस का फ्लेम स्लो करेंगे ताकि ये चिपके ना और अब हम दूद को 15 मिनट तक अच्छी तरह से बॉल करेंगे कि तब तक है चावल हो पक गए है और खीर काफी थीक बनके तयार है तो अब इसमें हम शक्कर डालेंगे और इसे हिला देंगे शक्कर डालने के बाद इसे हम दो-तीन मिनट दो कच्छी तरह से पकाएंगे ताकि शक्कर का जो कच्छा टेस्ट हो चला जाए अब हम इसमें इलाची पावडर आधे बादाम को हम अंदर डालेंगे और आधे बादाम के टुकड़े को हम गानिश के लिए रखेंगे पिस्ता भी हम आधा अंदर डालेंगे और आधा पिस्ता को हम गानिश के लिए रखेंगे अब इसे हम अच्छी तरह से हिला देंगे देखिए खीर है वो काफी थीक खीर बनके तयार है तो अब हम गयत का फ्लेम बंद करेंगे और खीर को हम सर्विंग बाल में निकल के सर करेंगे खीर बनके तयार है खीर को मेंने सर्विंग बाल में निकल लिया है अब हम खीर को पिस्ते से गानिश करेंगे और थोड़ा सा बादम भी डाल के इसके उपर गा खीर बनके तयारे आप इस खीर को फ्रीजबे रखके ठंडी कीजिए और ठंडे खीव सर कीजिए ठंडे खीर खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चनल को कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबाराम फिर मिलेंगे तब तक एरे थेंक्यू बाई